नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है छह मार्च सोमवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान विधानसभा चुनाव से पहले राजस्थान में जातिगत जनगणना और ओबीसी का आरक्षण 21 से बढ़ाकर 27 फीसदी करने की मांग अब सियासी मुद्दा बन गया है। जयपुर में हुए महाकुंभ में जाट समाज के नेता को सीएम बनाने की मांग भी उठी। वहीं किसान नेता राकेश टिकैत ने एक बार फिर किसान आंदोलन की चेतावनी दी है। जातिगत जनगणना और ओबीसी आरक्षण को लेकर जयपुर के विद्याधरनगर स्टेडियम में जाट महाकुंभ में सभी पार्टियों के नेता जुटे। महाकुंभ में प्रदेश भर से जाट समाज के लोगों ने शिरकत की। यहाँ कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने कहा कि मैं जिस हैसियत में हूँ, मेरी पार्टी के नेता और मेरी पार्टी की विचारधारा से ऊपर उठकर भी मैं पहले समाज का हूँ। डोटासरा ने समाज के नेताओं को नसीहत देते हुए कहा कि दो बातों का ध्यान रखें। एक तो किसी भी दूसरे समाज के खिलाफ एक भी गलत शब्द नहीं निकालना चाहिए, ये प्रण लेकर हमें यहाँ से जाना पड़ेगा। दूसरा, अगर हम किसी की मदद कर रहे हैं तो चुपचाप करें। हमारे समाज में ये कमी है कि हल्ला करते हैं कि हम मदद करेंगे, तब तक दुश्मन सक्रिय हो जाता है और हमारे समाज के व्यक्ति की मदद नहीं हो पाती है। सिरोही के मंडार पुलिस ने नाकाबंदी के दौरान एक कार से हवाला के तीन करोड़ रुपए जब्त किए हैं। पुलिस ने कार सवार दो लोगों को गिरफ्तार किया है। दोनों आरोपियों ने प्रारंभिक पूछताछ में बताया कि ये रुपए गुजरात में किसी को देने थे, जिसके बारे में उनको जानकारी बाद में मोबाइल पर मिलने वाली थी। थानाधिकारी भंवरलाल ने बताया कि वरिष्ठ अधिकारियों के निर्देश पर गुजरात बॉर्डर पर नाकाबंदी की गई थी। इस दौरान रेवदर की तरफ से आ रही एक गुजरात नंबर की कार को रोककर पूछताछ की गई तो कार में सवार दो लोग घबरा गए। पूछताछ में उन्होंने अपने नाम नीलेश और सुरेंद्र भाई बताया। युवकों पर शक हुआ तो उनको कार से नीचे उतारा गया और कार की तलाशी ली तो अंदर सीट के नीचे और डिक्की में पॉलीथीन में छुपाकर 500 और 2000 के नोटों की गड्डियां रखी हुई थी। राजस्थान की नौकरशाही में एक रोचक मामला उजागर हुआ है। ये मामला एक आईएएस अफसर से जुड़ा हुआ है जिनका नाम डॉक्टर घनश्याम बैरवा है। वे सरकार में महिला एवं बाल विकास विभाग की मंत्री ममता भूपेश के पति हैं। आईएएस अफसर डॉक्टर घनश्याम ने अप्रैल 2021 से अगस्त 2021 के बीच पंचायत राज विभाग में निदेशक रहने के दौरान अपने अधीन कार्यरत पांच अधिकारियों को पचानवे नोटिस दिए थे। ये नोटिस अनुशासनात्मक कार्यवाही के लिए दिए गए थे। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार जिन्हें सरकारी हलकों में सोलह सीसी के नोटिस कहा जाता है, प्रदेश की ब्यूरोक्रेसी में यह पहला मौका बताया जा रहा है जब किसी आईएएस ने एक तरह के पचानवे नोटिस जारी किए हों। इसके बावजूद नोटिस पाने वाले अधिकारियों की प्रतिक्रिया ये रही कि उन्होंने किसी एक नोटिस का भी जवाब तक नहीं दिया। इतनी ज्यादा संख्या में नोटिस देने और उनका जवाब तक नहीं देने के बाद भी आईएएस डॉक्टर घनश्याम ने उनके खिलाफ कार्यवाही भी नहीं की। सालासर में यज्ञ कर जन्मदिन सेलिब्रेट करने के बाद रविवार को पूर्व मुख्यमंत्री vasundhararaje ने सीकर के जीण माता, खाटू श्याम और रिंगस के भैरू बाबा मंदिर में दर्शन किए। तीनों ही जगह राजे का स्वागत किया गया। वहीं खाटू श्याम मंदिर में दर्शन के बाद मीडिया से रूबरू हुए vasundhararaje ने कहा कि मेरे जन्मदिन पर पिछले तीन सालों से भक्ति दर्शन का कार्यक्रम हो रहा है, कितनी बार शक्ति प्रदर्शन करेंगे। रिंगस में भैरू बाबा के दर्शन करने के बाद अब पूर्व मुख्यमंत्री vasundhararaje जयपुर के लिए रवाना हुई हैं।
राजस्थान के वरिष्ठ अध्यापक भर्ती परीक्षा 2022 में संलिप्तता पाए जाने के कारण शनिवार को राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय सिरोही के उप प्रधानाचार्य अनिल उर्फ शेर सिंह मीणा को निलंबित किया गया है। माध्यमिक शिक्षा राजस्थान के डायरेक्टर गौरव अग्रवाल द्वारा अनिल को निलंबित किया गया है। पुलवामा शहीदों की वीरांगनाओं के साथ सांसद किरोड़ी लाल मीणा का धरना रविवार को छठे दिन भी जारी रहा। धरना स्थल पर बीजेपी नेताओं के पहुंचकर मिलने का सिलसिला लगातार जारी है। इसी बीच अब कांग्रेस की तेज तर्रार विधायकों में शामिल दिव्या मदेरना ने भी किरोड़ी लाल मीणा का समर्थन कर दिया है। दिव्या मदेरना ने कहा कि वीरांगनाओं के साथ पुलिस के द्वारा ऐसा दुर्व्यवहार बहुत ही निंदनीय है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत से अनुरोध है कि इन पुलिस अधिकारियों को तुरंत बर्खास्त किया जाए, जिनकी कुर्बानियों को हम नमन करते हैं। उनकी घर की महिलाएं वीरांगनाएं अपने हक की मांग की गुहार लगा रही हों और उन्हें इस कदर पीटा जाए, उनकी सुरक्षा हमारा कर्तव्य है। उदयपुर में एक ऐसा फर्जी कैंडिडेट पकड़ा गया है जो पटवारी, कंप्यूटर टीचर, एलडीसी और टीचर भर्ती सभी में डमी कैंडिडेट बनकर बैठ चुका है। एडिशनल एसपी सिटी चंद्रशील ठाकुर ने बताया कि फर्जी अभ्यर्थी कृष्णाराम बिश्नोई पांच लाख रुपए में ये सौदा करता था। अब तक की जांच में सामने आया कि कृष्णाराम आठ से ज्यादा एग्जाम फर्जी तरीके से दे चुका है। आखिर आरोपी को 26 फरवरी को ग्रेड थर्ड टीचर भर्ती के दौरान पकड़ा गया। इसके बाद पूछताछ में खुलासा हुआ। जालौर के रहने वाला कृष्णाराम रजिस्टर्ड कैंडिडेट की तरह खुद का हुलिया बनाकर एग्जाम देने पहुंचता था। दाढ़ी और सिर के बाल भी उसी तरह ही बना लेता था। एसीबी कोटा देहात इकाई की ओर से रविवार को कार्यवाही करते हुए छबड़ा थर्मल पावर प्लांट के अधिशासी अभियंता शैलेश कुमार सिंघल को दो हजार रुपये की रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया गया है। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो के अतिरिक्त महानिदेशक हेमंत प्रियदर्शी ने बताया कि एसीबी की कोटा देहात इकाई को परिवादी की ओर से शिकायत दी गई कि मेरी ओर से Chhabra thermal power plant Motipura Chhabra जिला बारह में वर्ष 2021 में अब तक करवाए गए कार्यों के स्वीकृत बिलों और एक पेंडिंग बिल को पास करने के एवज में छबड़ा थर्मल पावर प्लांट के अधिशासी अभियंता शैलेश कुमार सिंघल ने एक प्रतिशत के हिसाब से पैंतालीस सौ रुपये रिश्वत राशि की मांग कर परेशान कर रहा है। राजस्थान में होमगार्ड के तौर पर अपनी सेवाएं दे रहे स्वयंसेवकों को नियमित करने की मांग भले ही लंबे समय से चल रही हो, लेकिन सरकार ने होमगार्ड को नियमित करने से साफ इनकार कर दिया है। सरकार का कहना है कि होमगार्ड को नियमित करने का कोई विचार नहीं है। साथ ही सरकार ने इस बात से भी इनकार कर दिया है कि होमगार्ड रूल्स एक्ट उन्नीस सौ बासठ तिरसठ में संशोधन किया जाए। दरअसल राजस्थान विधानसभा में तीन मार्च 2023 को विधानसभा में प्रश्न लगा था, जिसमें पूछा गया था कि क्या सरकार होमगार्ड रूल्स एक्ट उन्नीस सौ बासठ तिरसठ में संशोधन कर होमगार्ड्स को नियमित करने पर विचार रखती है। साथ ही इसके अलावा ये भी पूछा गया था कि होमगार्ड्स को वर्ष में रोजगार देने के लिए क्या कार्य योजनाएं हैं। राजस्थान के कोटा में वैसे तो होली का त्यौहार हर साल धूमधाम से मनाया जाता है, लेकिन महाराव उम्मेद सिंह के शासनकाल में मनाई जाने वाली होली के त्यौहार की परंपरा ही अलग हुआ करती थी। रियासत काल में जिन रीति रिवाजों और परंपराओं के साथ होली का ये त्यौहार मनाया जाता था, वैसा मनाना आज के मौजूदा हालात और परिस्थितियों में शायद मुमकिन नहीं हो पाए, क्योंकि तब ये होली का पर्व केवल घर परिवार और मित्रों तक ही सीमित नहीं होता था, बल्कि इसका समूचा आयोजन लोगों के विशाल समूह के साथ कई धार्मिक रीति रिवाजों और पुरानी परंपराओं का निर्वहन करते हुए बड़े पैमाने पर मनाया जाता था।
श्याम भक्त मंडल ट्रस्ट उदयपुर के तत्वाधान में हर साल की तरह शनिवार रात को भी फागोत्सव भजन संध्या हुई। इस दौरान खाटू श्याम के भजनों पर श्रद्धालुओं ने जमकर आनंद उठाया। गानों पर लोगों ने थिरकते हुए भक्ति में सरिता का आनंद उठाया। मंडल संस्थापक ज्ञानी राम अग्रवाल ने बताया कि फाल्गुन मास की एकादशी द्वादशी पर खाटू श्याम में विशाल मेला लगता है, जिसमें लाखों की तादाद में भक्त खाटू श्याम पहुंचकर बाबा श्याम के दर्शन करते हैं। राजस्थान पुलिस की प्रशिक्षु सब इंस्पेक्टर नैना को पुलिस मुख्यालय ने निलंबित कर दिया है। आईजी इंटेलिजेंस की ओर से शनिवार को ये आदेश जारी किए गए हैं। दरअसल दिल्ली पुलिस को रोहतक में दबिश के दौरान सब इंस्पेक्टर नैना कंवल के पास बिना लाइसेंस की दो पिस्टल मिली थी। रोहतक पुलिस ने एसआई के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच की। भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत ने कहा है कि, कि किसानों को अब 10 साल पुराने ट्रैक्टर बंद करने के मामले को लेकर एक और बड़ा आंदोलन करने के लिए तैयार रहना चाहिए। टिकैत जयपुर में जाट महाकुंभ में बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि किसानों को अब एक बार फिर बड़ा आंदोलन चालू करना पड़ेगा और उसके लिए तैयारी रखनी होगी, क्योंकि 10 साल पुराना ट्रैक्टर बंद होगा, ये पॉलिसी सरकार की आ गई है। उन्होंने कहा कि कौन सा किसान है जो 10 साल पुराना ट्रैक्टर बदल देगा, कोई नहीं बदल सकता, इसलिए एक बड़ा आंदोलन फिर किसान मंच पर होगा। राजस्थान वाले एवं समाज के लोग मोर्चे को संभालने का काम करेंगे। अब राजस्थान बोर्ड कक्षा पाँच का टाइम टेबल जारी हो चुका है। पांचवीं की परीक्षाएं तेरह अप्रैल से शुरू होंगी। वहीं इक्कीस अप्रैल को पांचवीं बोर्ड के एग्जाम खत्म भी हो जाएंगे। कैंडिडेट्स आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर डेट शीट डाउनलोड कर सकते हैं। राजस्थान बोर्ड पांचवीं के एडमिट कार्ड होली के बाद तुरंत जारी किए जा सकते हैं। विभाग से जुड़े शीर्ष अधिकारियों जानकारों का ऐसा मानना है। हालांकि बोर्ड ने अभी तक एडमिट कार्ड को लेकर कोई आधिकारिक बयान नहीं दिया है। अजमेर शहर और जिले में होली पर्व पारंपरिक तरीके से मनाया जाएगा। आज सोमवार को विभिन्न स्थानों पर मंत्रोच्चार और विधिवत पूजा अर्चना के साथ होलिका दहन होगा। अगले दिन यानी मंगलवार को धुलंडी मनाई जाएगी। लोग एक दूसरे को गुलाल, अबीर और रंग लगाकर होली की शुभकामनाएं देंगे। शहर में सोमवार को होली दड़ा, नया बाजार, पुरानी मंडी, वैशाली नगर, बी के कौल नगर, डिग्गी बाजार सहित अन्य इलाकों में चौराहों पर मैदान में होली का दहन होगा। दहन मुहूर्त के अनुसार शाम को होगा। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।